नमस्कार दोस्तों, मैं Nagina Sharma बोकारो से। BOKARO GARDEN में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जैसा कि हम लोग सभी जानते हैं, ढेर सारे प्लांट ऐसे हैं जो जाड़े के दिन में सो जाते हैं, यानी अपनी वृद्धि रोक देते हैं, ग्रोथ रोक देते हैं। फरवरी से उनका ग्रोथ फिर से शुरू होता है, लेकिन देखते देखते ये भीषण गर्मी आ जाती है, अप्रैल से गर्मी शुरू हो जाती है। अभी मार्च का लास्ट समय चल रहा है, तो अभी से अगर हम सतर्क हो जाएं और जैसे हम लोग अपने लिए फ़ैन का और एसी का व्यवस्था कर लेते हैं गर्मी से बचने के लिए, वैसे ही प्लांट के लिए अगर कुछ केयर हम लोग कर लें तो ये प्लांट भी हमारे अच्छे से गर्मी को झेल लेंगे। इनके केयर में मैं सबसे पहले एसी के पास ही आई हूँ, तो मैं यहीं से शुरू करती हूँ। एसी जाड़े में बंद रहती है, तो इस हालत में हम लोग अपने पौधे को इसमें हैंगिंग पौधे को भी लटका देते हैं या बगल में नीचे में भी पौधे को डाल देते हैं। अब गर्मी शुरू हो गई है तो इसमें से एसी में से गर्म हवा आएगी, इसलिए अपने एसी के पास जो भी पौधे रखे हों उसको हटा लें। बल्कि अगर आपके पास सुविधा हो, आप कर सके तो पौधे को फैन भी आप दे सकते हैं, फैन लगा दे सकते हैं। फॉरेन में या नर्सरी वाले जिनकी बड़ी-बड़ी नर्सरी है, वे फैन लगा करके भी पौधे को रखते हैं। दोस्तों, गर्मी भी पौधे की ग्रोथ पीरियड होती है, तो हमारी ये भूल नहीं होनी चाहिए हमसे कि गर्मी में अगर फर्टिलाइज़र हमें नहीं देनी है। गर्मी में भी आप 15-20 दिन के बाद उसमें फर्टिलाइज़र दे सकते हो। वर्मी कंपोस्ट देने में तो कोई परेशानी नहीं है, इसको तो आप दे ही सकते हो। साथ में आप बोन मिल या काउ डंग जो होती है उसकी लिक्विड फर्टिलाइज़र बना करके भी आप पौधे में दे सकते हो। 15 से 20 दिन में आप फर्टिलाइज़र दिया करें, क्योंकि भोजन ऐसा नहीं है कि गर्मी में भोजन हम लोग बंद करते हैं, तो पौधे का भी भोजन बंद नहीं करनी है। और साथ ही आप इसको पूछोगे कि वर्मी कंपोस्ट क्या कितना डालनी है, तो ऐसे मैं इसका क्या कहूँ, अगर थोड़ी कम अधिक भी पड़ जाएगी तो ये कुछ खड़ा भी नहीं करने वाला है। फिर भी आप 12 इंच के गमले में एक मुट्ठी भर अपना लोगे और एक मुट्ठी उसके चारों तरफ मिला दोगे तो वो काफ़ी रहेगी उसके लिए, 15-20 दिन के लिए वो उसकी खुराक अच्छी हो जाएगी। दोस्तों, अब बात करते हैं ग्रीन नेट की, ग्रीन हाउस की। तो ये सबके लिए संभव नहीं हो पाता है, तो इस हालत में आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर मेरा अंगूर का मचान है और यहाँ पर काफ़ी छनकर धूप आती है, जो आपको नज़र आ रही होगी, बहुत थोड़ी थोड़ी सी धूप आती है। तो ऐसे जगह में भी आप पौधे को रख सकते हैं जहाँ पर कि कोई छाए वाली इस तरह की कोई मचान वगैरह हो, तो उसके नीचे भी आप गर्मी के दिनों में पौधे को रख सकते हैं और अपने पौधे को ग्रीन हाउस और ग्रीन नेट की सुविधा प्रदान कर सकते हैं।
केयर के सिलसिले में छठी केयर आपको ये करनी है कि जो भी गमले में आपके पौधे हैं उसकी मल्चिंग अवश्य कर दें। मल्चिंग के लिए आपके पास जो भी व्यवस्था हो, सूखे पत्ते हो या फिर आपके पास कुछ भी नहीं होगा तो बर्मी कंपोस्ट होगा, उसे भी कर सकते हो, या पेपर के टुकड़े से पत, सड़े गले पत्ते से जो हम लोग रखते हैं उससे भी मल्चिंग कर सकते हैं। तो इससे भी ये बहुत गर्म हवा को बचाती है, आपके सॉइल को गर्म होने से। ये मल्चिंग जो है पौधे को गर्म होने से बचाती है, उसके सॉइल को ठीक रखती है। तो इसलिए अपने पौधे को मल्चिंग अवश्य कर दें। दोस्तों सेवन नंबर पर मैं आपको इरिगेशन का मैंने इस पर वीडियो डाली है। बोतल को लगाकर आप बूंद बूंद पानी वाली व्यवस्था कर सकते हो, जो पौधे में बूंद बूंद करके पानी आते रहेगी और आपके पौधे में नमी बरकरार रहेगी। ड्रिप इरिगेशन भी बहुत फ़ायदे की चीज़ होती है। बार बार पानी देने की प्रॉब्लम हम लोगों को नहीं होती है और उससे हमारे समय की बचाव होती है। आठ नंबर में दोस्तों आप इस बात का ख्याल रखें, अपने सॉइल को चेक कर लिया करें कि ये गीली है या नहीं है। तो आप ऐसा चेक करने के बाद इसकी नमी को बरकरार रखें, क्योंकि गर्मी के दिनों में आप भूल जाएँ कि कितने दिनों में पानी देनी है और कैसे देनी है। आपको मात्र अपने प्लांट का ख्याल रखते हुए, उसके सॉइल को देखते हुए आपको हो सकता है कि दिन भर में दो बार तीन बार भी पानी देने की आवश्यकता हो जाए। दोस्तों नौ नंबर पर फिर मैं आती हूँ तो आप देख रहे होंगे एक ट्रे में मैंने पत्थर रख दिए हैं और इसमें मैंने गमले को रख दिया है। तो इससे क्या है कि इसकी नमी जो है बरकरार रहेगी, ये पौधा जो है सूखेगा नहीं, ये हरा भरा रहेगा और इस तरह की व्यवस्था भी आप कर सकते हैं। दस नंबर में दोस्तों आप इस बात का ख्याल रखें कि गमलों में आपको पानी सुबह में देनी है। ये सबसे बेहतर रहता है कि आप सुबह में पानी डाल दो। अगर किसी कारणवश सुबह में नहीं डाल पाए हो तो सूरज डूबने के बाद शाम में डाला करो। दोपहर में पानी एकदम से आपको नहीं देनी है। खासकर गर्मी के दिनों में दोपहर में जब सॉइल इसकी गर्म होती है उस समय हमें पानी नहीं देनी चाहिए। दोस्तों ग्यारह नंबर में आप ध्यान रखें कि आपके पौधे में ये घास पात ना हो जाए। वैसे आपको हंसी आएगी, ये घास पात नहीं है, ये करेला का पौधा है, लेकिन ये खुद ब खुद निकल गया है। मैं इसे यहाँ से रिमूव कर देती हूँ। ये फालतू का इसका पानी और खाना लेगा। तो इस तरह के आप जो भी बिट्स वगैरह हो, घास पात हो, उनको हटा दिया करें, इसमें न रहने दिया करें।
दोस्तों, अब मैं आ रही हूँ आपका कि आपको अपने गमले को कैसे एडजस्ट करना है। तो ये आप देख रहे होंगे मेरे एक गमले यहाँ इस लाइन में दिख रहे हैं और दूसरा इसके बगल में ये लाइन आपको गमले का दिख रहा है। तो आप अपने गमले को इस तरह से एडजस्ट करें कि अगर मॉर्निंग की धूप इधर से आती है तो फिर दोपहर में थोड़ी सी इधर धूप बीच में आ जाती है और फिर इस साइड में आ जाती है। मतलब जितनी देर धूप रहती है एक साइड से ही ना पड़े। अगर कोई गमला मैं अकेले रख देती हूँ तो इसमें इधर से भी धूप आएगी, वो भी इस पर पौधे पर आएगी और बीच में जब दोपहर में धूप आएगी वो भी आएगी और फिर बाद वाली धूप भी आएगी। लेकिन इसमें एक साइड से धूप आएगी तो गमले पर पड़ेगी, पौधे को मिलेगी और दूसरी तरफ़ से आएगी तो दूसरे गमले रोक लेंगे और उस पर नहीं पड़ पाएगी। चौदह नंबर में है दोस्तों कि आप अपने गमले को उठाकर कहीं सॉइल में रख दें, सॉइल वाली जगह में रखें। फर्श जो सीमेंट का बना हुआ हो उस पर से गमले को हटा ले। जैसा कि आप देख रहे होंगे यहाँ मेरी, मेरे फर्श पर पड़ी हुई है, तो फर्श गर्म होने से पौधे को भी गर्मी लगेगी और उनकी परेशानी बढ़ जाएगी, तो इसलिए इसको सॉइल में अंदर कर दें। दोस्तों, यदि आपके पास ऐसा सॉइल नहीं है और आपके लिए मुमकिन नहीं है तो आप इस तरह से कुछ टुकड़े नीचे लगाकर आप रख सकते हो, जिससे कि फर्श से गमले का कंटेक्ट जो है समाप्त हो जाए और आपका सॉइल गर्म ना हो पाए। दोस्तों, पंद्रह में आपका है प्रूनिंग, काट छाट, वह भी आवश्यक है। ये फालतू के जो इस तरह के जो फूल खिल कर समाप्त हो जाएं उनको या सड़े गले पत्ते हो उनको रिमूव करते रहना बहुत आवश्यक है, क्योंकि ये इसमें लगे रहते हैं और बहुत तरह के इसमें फंगस वगैरह भी लग जाने का डर रहता है। गर्मी के दिनों में आपको पता होगा कि बहुत सारे पेस्ट का अटैक होता है और हमारे पौधे ख़राब हो जाते हैं। तो आप प्रूनिंग यानी सड़े गले पत्तों को डा, डाल टहनियों को अवश्य हटा दें। दोस्तों, सोलह नंबर पर मैं बात कर लेती हूँ आपसे कि मॉर्निंग की धूप गर्मी में पौधे को मिले तो उनके लिए बहुत ही अच्छा होता है, फ्लावरिंग अच्छी आती रहती है। लेकिन दोपहर की चिलचिलाती हुई धूप, गर्म हवा से अगर आपने पौधे को गमले में लगा कर रखे हैं तो बचाने के लिए अगर जगह बदल देते हो या फिर कोई उस पर कॉटन कपड़ा वगैरह डाल देते हो तो उनके लिए काफ़ी अच्छा रहता है। तो आप ये कर दिया करें अपने पौधे को बचाने के लिए गर्मी में।
सत्रह में है दोस्तों कि आपके जो पौधे हैं, प्लांट के पत्ते को भी आप नमी दें, क्योंकि पत्ते को भी नमी ज़रूरी है और ये साफ़ सुथरे रहेंगे तभी ये अच्छी तरह से धूप ले पाएँगे, हवा ले पाएँगे, सांस ले पाएँगे। और बीच बीच में इनको साफ़ भी करते रहें। कोई कपड़ा मैं तो यहाँ लेकर आई नहीं हूँ, कॉटन कपड़ा से इसको साफ़ भी करते रहें तो इनके लिए अच्छा रहेगा। अट्ठारह नंबर पर मैं बात कर लेती हूँ आपसे पेस्ट का। गर्मी का मौसम ऐसा होता है कि पौधे में पेस्ट भी बहुत अटैक करते हैं, जो हमको आपको पता ही है। तो दोस्तों, इसमें ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड मैंने आपको बार बार दिखलाई है, बहुत सारी वीडियो मेरी उस पर होगी, उसको आप देख सकते हो। नीम ऑयल का भी मैंने उपयोग करके बताया है और भी गोमूत्र का भी उपयोग करके बताया है, आप उसमें से देख सकते हो। कोई भी ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड इस पर उपयोग कर सकते हो। अगर आपके पास वैसा व्यवस्था ना हो तो आप मार्केट से ख़रीद करके भी आप जो है पेस्टिसाइड या फंगिसाइड इस पर उपयोग कर सकते हो। और इसके पत्ते के दोनों तरफ आपको करनी है, इस तरफ भी देख लेंगे, क्योंकि अक्सर पेस्ट पत्ते के पिछली हिस्से में लगे रहते हैं, छुपे रहते हैं। उन्नीस नंबर पर दोस्तों मुझे आपसे बात करनी है कि आप काट छांट करें, सरे गले पत्तों का तो काट छाट करें, जो फूल सूख जाए उनको हटा दें। लेकिन ये गर्मी का समय ऐसा होता है कि इस समय आप बहुत ज़्यादा हार्ड प्रूनिंग अपने पौधे को नहीं करें। बीस में दोस्तों आप देखो, मैं तो पैसे थोड़ा कम खर्च करने में विश्वास करती हूँ, क्योंकि <laughs> बहुत पैसे खर्च करके बागवानी करूँ तो घर में परेशानी हो जाएगी लोगों को। तो ये आप देख रहे होंगे मेरा सन पापड़ी का पैकेट का खोल है, इसी में मैंने ये गमले को डाले हैं। इसी तरह मेरे पास जो कुछ भी किचन से कुछ डब्बा वगैरह निकलता है उसमें मैं रख देती हूँ गमले को। तो इस तरह से रख देने से मुझे फ़ायदा क्या होता है ये मैं आपसे शेयर कर दूँ। आप इसमें पानी गमले में डालते हो, जो पानी धीरे धीरे करके ड्रेनेज होल से यहाँ नीचे आ जाती है। तो इसमें एक तो आपका फर्श गंदा होता है, घर गंदा होता है, उससे बचाव होती है, और दूसरी इसमें पानी कलेक्ट रहती है जिससे कि आपके पौधे की नमी बनी रहती है। तो ये काम आप ज़रूर करें। आप पैसे खर्च कर सकते हो तो हर गमले के साइज के नाप के अनुसार ट्रे मिलती है, उस ट्रे को ला करके आप अपने गमले के नीचे रख सकते हैं। नमी रहेगी तो पौधे थोड़ी गर्मी और लू बर्दाश्त कर भी ले सकते हैं, अगर नमी उसमें पौधे में बरकरार है तो। कुछ ऐसे प्लांट जो सकुलेंट हैं दोस्तों, ये लास्ट में इक्कीस नंबर में आपसे बात कर रही हूँ कि जो भी सकुलेंट हैं वैसे प्लांट को आप छाए वाली जगह में ज़रूर ले जाएं, क्योंकि अगर छाए वाली जगह में नहीं ले जाओगे तो ये मर भी सकती है। ऐसे कैक्टस भी बेहतर है अगर कम छाया वाली धूप में रहे तो बेहतर है, बहुत ज़्यादा धूप में ना रहे, लेकिन फिर भी कांटा होने के कारण ये बर्दाश्त कर भी लेता है, लेकिन सकुलेंट ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरह से मैंने गर्मी में कैसे प्लांट आपको बचानी है अपनी, क्या केयर करनी है इनको, कैसे सुविधा देनी है, इसी को आज शेयर करते हुए चल रही हूँ। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सबों को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और मेरे बच्चों को मेरा बहुत बहुत प्यार।